आज मैं आपको एक जीवन का कटु सत्य बताता हूँ। जॉब लाइन का ये ऐसा सत्य है जो कोई भी सफल आदमी आपको नहीं बताना चाहेगा, और यही हकीकत है यहाँ पर इंडिया में। जितनी भी मिडिल क्लास फैमिली है उनके बीच में अगर ये चीजें जो मैं बता रहा हूँ, ये चीजें अगर आप गांठ बाँध के रख लेंगे तो आपको जॉब में कोई नहीं रोक सकता, किसी भी फील्ड में कोई नहीं रोक सकता। सभी का मूल मंत्र यही है, बस ये है कि कोई पहले उसको सीख लेता है और कोई काफी ठोकर लगने के बाद सीखता है। तो ठोकर लगने के बाद सीखता है तो जो टाइम होता है एक जॉब का, साल होते हैं, कुछ साल तक हम जॉब कर सकते हैं, तो उसमें से काफी कीमती जो समय है वो चला गया होता है। और बाद में जब हम संभलते हैं तो हमारे हाथ में कुछ भी नहीं लगता। मैं आपको बता रहा हूं कि जब मैं स्टडी कर रहा था, मैंने बीसीए किया, फिर मैंने एमबीए किया। अब मैं ये नहीं बताना चाह रहा कि मैंने बीसीए क्यों किया, एमबीए क्यों किया। एमबीए लास्ट वाली जो डिग्री थी वो मैंने सिर्फ इसलिए की कि कहीं ना कहीं मैं मैनेजर की जॉब जरूर पा जाऊंगा। और उस समय बहुत सारे कांटेक्ट में लोग रहते थे कॉलेज टाइम में भी, और अड़ोस पड़ोस में जहां पर हम रहते थे, जहां पर हम रेंट पे रहते थे, बहुत सारे लोगों से हमने जान पहचान बना रखी थी। मतलब मैंने पर्सनली, मेरा मोटो यही था कि जैसे ही मैं कॉलेज से निकलूंगा तो मुझे तो हाथों हाथ जॉब मिलेगी और ये वाले भैया, ये वाले चाचा, ये वाले जीजा ऐसे ये लगा देंगे। और यही कॉन्फिडेंस से क्या हुआ कि जो बेसिक चीजें थी वो मैंने तैयार नहीं करी। और जब जॉब लाइन में आया तो दो साल ठोकर खाई, दो साल ठोकर खाई <coughs> और कोई भी कांटेक्ट काम नहीं आया। देखो, कोई भी कांटेक्ट काम नहीं आया। जब मैं स्टडी कर रहा था तो स्टडी के दौरान हर कोई मेरे माता पिता से या मुझसे कहता था, बेटा जैसे ही आप पास कर लेना आप मुझे तुरंत फोन करना, मुझे कांटेक्ट करना, मैं यहाँ लगवा दूंगा, वहां लगवा दूंगा, ऐसी जान पहचान है यहाँ तक की। और यहाँ तक कि एक अंकल ऐसा था जो कहता था एसबीआई में मेरी ऐसी जान पहचान है, एसबीआई के अंदर ही मैं काम करता हूं और बहुत अच्छे अच्छे ऑफिसर से जान पहचान है, मैं डायरेक्ट भर्ती करा दूंगा। मैं उस समय कहता था कि अंकल जी ये तो सरकारी है, इसमें तो पेपर देना पड़ेगा। करेक्ट, सब जुगाड़ रहता, कोई दिक्कत नहीं, पेपर तुम देना और वहां से हम उसे पास करा देंगे, बस तुम एमबीए पास करके हमारे पास आ जाओ। यहां तक कि आप समझ सकते हैं कितने लोग गोली देते हैं। दो साल में काफी परेशान रहा, क्योंकि देखो एक ये होता है कि जब हमें उम्मीद होती है तो हम उसके पीछे पीछे चलते हैं और उस चक्कर में हम अपनी तरफ से कोशिश नहीं करते। नई नई जो जगह है हमें वो पता नहीं चलती क्योंकि हम कोशिश नहीं कर रहे होते। हमें आठ दस लोग होते हैं, उनके बीच में होते हैं कि ये लगवा देंगे अगले महीने, अगले महीने ये लगवा देंगे, क्योंकि बात चल रही होती है और सारी बात ऐसे ही चलती रहती है। दो साल बाद मुझे रियलाइज हुआ कि देखो भाई मुझे तो मैनेजर बनना है और मैं अभी क्या है सेल्स एग्जीक्यूटिव पे अटका हुआ हूं, जहां अच्छी सैलरी नहीं है। इतने में क्या होगा, इतना ज्यादा पैसा तो मैंने खर्च कर दिया अपनी पढ़ाई में, तो मैंने उसी दिन कह दिया कि या तो मुझे भिखारी बन के रहना है, मैं सही बता रहा हूं, मैंने अपने आप से क्या कहा कि या तो मुझे भिखारी बन के रहना है या मुझे मैनेजर बन के रहना है। और आज के बाद मैं कहीं भी अप्लाई करूंगा, कहीं भी जॉब लूंगा तो अपने दम पर लूंगा। कोई दूसरा अगर मुझे वो जॉब बता देगा तो उस जॉब को मैं छोड़ दूंगा, उसमें अप्लाई नहीं करूंगा। यहां तक कि अगर मेरा सिलेक्शन कहीं पे हो जाता है और मुझे पता चलता है कि फलाने ने ये सिलेक्शन करवाया है या इन्होंने थोड़ी भी सिफारिश लगाई है या ये वहां पर जॉब करते हैं, मैं उस जॉब को नहीं करूंगा, वहां जॉब करने नहीं जाऊंगा, अगला इंटरव्यू दूंगा। ये चीज मैंने ठान ली। और ठानने के बाद क्या होता है, देखो ऐसे सफलता नहीं मिलती। जब हम खुद से कोशिश करते हैं ना, तब हमें अपनी कमियों का एहसास होता है कि हमारे वीक पॉइंट क्या है, हमारा मजबूत पॉइंट क्या है, मजबूत पॉइंट को हम कैसे इस्तेमाल करें इस मार्केट में, और जो हमारा वीक पॉइंट है वो कैसे सही होगा। ठीक है, क्योंकि जब हम खुद कोशिश करते हैं तो देखो कई बार हार लगती है, लेकिन वो जो वीकनेस होती है ना, उसे हम उस पर फोकस करके वो सारी चीजें सुधारना शुरू कर देते हैं। और फिर उस दिन के बाद से आज तक किसी ने भी मेरी जॉब नहीं लगवाई। जहां मैं लगता हूं अपने आप लगता हूं, अपने दम पर लगता हूं। यहां तक कि मेरे कई सारे लोग, मतलब सीनियर जूनियर कई सारे लोग बताते हैं, अरे वहां आरएसएम की पोस्ट खाली हुई है कन्हैया, तू ऐसा कर कि वहां रिज्यूमे भेज दे अपना, तेरा हो जाएगा, ग्रोथ भी मिलेगी। मैं उस जॉब की वेबसाइट पर भी नहीं जाता, मैं बता रहा हूं आपको, उस जॉब की वेबसाइट पर भी नहीं जाता, ना ही उस कंपनी को सर्च करता हूं उन तीन चार महीने में, कोई अगर मुझसे कह देता है तो। क्योंकि मैंने कसम खा रखी है कि मैं अपने आप कंपनी ढूंढूंगा, अपने आप पता लगाऊंगा और जब पता लगेगा तभी अप्लाई करूंगा। लेकिन उसके बाद से सक्सेस मिलनी स्टार्ट हो गई। मतलब हाँ, दो साल मेरे बहुत कठिन गुजरे, क्योंकि देखो जब आप खुद से करते हैं ना तो बहुत सारी चीजें खुद से ही करनी पड़ती है और वो चीजें आती हैं नहीं, सही होती नहीं है, तो उनको सुधार कर करके कर करके दो तीन सालों में वो चीजें इतनी स्ट्रांग हो जाती है कि फिर आप पल भर में नई जॉब ले लेते हो और आपका इंटरव्यू स्किल्स भी अच्छा हो जाता है, क्योंकि हमारी कमजोरियां पता चलती रहती है और हम उस पर काम करते हैं। यही सत्य है। जितनी जल्दी पहचान लेता है ना जो आदमी, वो उतनी जल्दी यहां पर तरक्की करता है, और जो जितनी देर से पहचानता है तो उसके जो कीमती समय है ना वो खराब हो चुका होता है। तो अगर आप भी इस कैटेगरी में आते हो और इस तरह का बनना चाहते हो तो ये वाला एटीट्यूड और साथ ही उस पर मेहनत भी करना होगा आपको। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। कोई ऐसी चीज नहीं बताता मैं, इसलिए बताता हूं कि जो धोखे हमने खाए हैं, जो हमने परेशानियां झेली हैं, वो मेरी वीडियो से किसी और को ज्ञान मिल जाए।